हरियाणा पंचायत चुनाव के इंतजार कर रहे लोगों के लिए सरकार ने बहुत दिनों के बाद एक बहुत बड़ी खुशखबरी दी है। इससे पहले आप सभी को पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। हरियाणा सरकार ने एक बहुत बड़ा निर्णय किया है हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर, वो हम आपको video में पूरा बताएँगे, तो video को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरों के साथ शेयर जरूर कीजिए। हरियाणा में पंचायत चुनाव अब होने वाले हैं, क्योंकि सरकार ने जो ईवीएम बिहार में गई हुई थी और जो ईवीएम नहीं थी हरियाणा सरकार के पास, जैसा कि हमारे चुनाव आयुक्त धनपत सिंह ने कहा था, वो ईवीएम अब वापस मंगवा ली गई हैं। जी हाँ, हम पूरी खबर आपको बताएँगे, तो video को छोड़िएगा मत, पूरा देखिएगा। और हम इसकी संभावना भी बताएँगे कि कब सरकार ने ऐलान करने की घोषणा की है कि कब पंचायत चुनाव हो जाएँगे। अब ये जो है बिल्कुल हाल ही में अपडेट आई है, नई खबर है कि चुनाव के लिए 31 अगस्त तक आएँगी ईवीएम और 31 अगस्त आ ही गया है, बिल्कुल ही नज़दीक है। पंचायत चुनाव के लिए डीडीपीओ ने लखनऊ से मशीन मंगवाने के लिए अधिकारियों को दिए आदेश और तैयारियाँ चल रही हैं। ये अभी ताज़ा अपडेट है। हरियाणा में पंचायत चुनाव की सरगर्मी तेज हो गई है। नूह, पलवल, झज्जर और फरीदाबाद से चार जिलों के लिए लखनऊ से ईवीएम मंगवाई जाएँगी। इसके लिए जिला विकास एवं पंचायत अधिकारी डीडीपीओ राकेश मोर ने अधिकारियों की ज़िम्मेदारी लगा दी है। 31 अगस्त से पहले ईवीएम नूह सहित अन्य जिलों में लाने के भी आदेश दिए गए हैं। नूह में नूह के लिए पंचायत चुनाव में 1510 ईवीएम इस्तेमाल होंगी। जिला विकास एवं पंचायत अधिकारी राकेश मोर ने बताया कि नूह, पलवल, झज्जर और फरीदाबाद जिलों के लिए लखनऊ से ईवीएम लाने के लिए उच्च अधिकारियों ने आदेश दिए हैं। इसके लिए अधिकारियों की ड्यूटी भी लगाई जा रही है, जिनको 31 अगस्त से पहले पहले लाया जाएगा। उन्होंने बताया कि जिले में सरपंच, ब्लॉक समिति और जिला परिषद सदस्य चुनाव के लिए करीब 1510 ईवीएम की ज़रूरत होगी। जिला प्रशासन ने इस तैयारी से चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों ने फिर से तैयारी शुरू कर दी है। अभी चुनाव की तैयारियाँ लोगों ने बिल्कुल मध्यम कर दी थी, बिल्कुल कम कर दी थी, क्योंकि अभी कोई सूचना ही नहीं आ रही थी बहुत दिनों से और ये तीसरी लहर की भी संभावना बताई जा रही थी। किसान आंदोलन भी खत्म नहीं हुआ है। पंद्रह अगस्त को जैसे कि किसानों ने दिल्ली का कूच कर रखा है, उस हिसाब से भी हरियाणा सरकार पंचायत चुनाव करने का कोई भी कदम नहीं उठा रही थी। पर यह कदम देखकर और कुछ इसमें डेट भी दे रखी है कि किस डेट तक इलेक्शन हो सकते हैं, तो हम आपको पूरा बताएँगे।
बता दें कि हरियाणा में 24 अप्रैल 2021 को पंचायतों का कार्यकाल पूरा हो चुका है। चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों को इन्हीं दिनों में चुनाव होने की उम्मीद थी। जिला प्रशासन ने इसकी तैयारियाँ शुरू कर पंचायतों का आरक्षण भी करवा दिया था और सरपंच को छोड़कर बाकी सारे आरक्षण हो चुके हैं। लेकिन सरकार ने पंचायत राज संस्थाओं में बीसीए श्रेणी को 8 प्रतिशत आरक्षण देने का फैसला कर लिया, जिसके चलते सरकार ने गाँव के सरपंच पद को छोड़कर हरियाणा के सभी पदों का एससी, बीसीए और महिलाओं के लिए आरक्षण कर दिया है। सरपंच पद का चुनाव लड़ने वाले अब उनके पदों का आरक्षण की उम्मीद लगाए बैठे हैं और वो बहुत ज़्यादा ये तैयारी भी नहीं कर पा रहे हैं सरपंच की, क्योंकि उनको पता ही नहीं कि अब की बार आरक्षण में किसकी सीट आ जाए, महिला की आए, पुरुष की आए या एससी की या बीसीए की। तो इसलिए अब बहुत ज़्यादा असमंजस में है अब की बार कैंडिडेट और वो अपनी खुलकर तैयारी भी नहीं कर पा रहे हैं। और ये संभावना जताई जा रही है कि सितंबर अक्टूबर महीने तक चुनाव करवाने की उम्मीद जताई जा रही है। सितंबर के एंड में या अक्टूबर के फ़र्स्ट में इलेक्शन करवाए जा सकते हैं। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर आ रही है। तो ऐसे ही नई अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। video को फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पर शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं उनको थोड़ी सी तो थोड़ी सी रिलीफ मिल सके, थोड़ी सी राहत मिल सके कि सरकार कदम उठा रही है पंचायत चुनाव के लिए, क्योंकि बहुत दिनों से लग रहा था कि अब कोई भी खबर नहीं आ रही है, कोई भी नई न्यूज़ नहीं आ रही है जो सरकार की तरफ़ से कोई भी, जैसे कि जो हमारे मुख्यमंत्री जी हैं, उप मुख्यमंत्री जी हैं, कोई भी चुनाव को लेकर कोई भी बात नहीं कर रहे थे। तो अब ये नई अपडेट आ गई है। तो ऐसी अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए और आप video को पूरा देखते हैं, लाइक भी करते हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे।